Good morning students. Today I will start this topic 3 number in vertical addition. आज का माला topic क्या है students? 3 numbers में हम add करेंगे vertical addition सीखेंगे हम लोग आज. So students, let's start. सबसे पहले हम किसे add करेंगे? 2 and 3 को add करेंगे. 2 plus 3 करने पे कितना होगा students? 2 के बाद 3 count करो. 1, 2, 3. So 2 के बाद 3 काउंट करेंगे तो 3, 4, 5. कितना हो जाएगा? 5 हो जाएगा. Then 1 add करेंगे तो 1 का 1. 5 plus 1 कितना होगा students? 5 के बाद 1 काउंट करेंगे तो कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा. कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा. Then same है. Second देखिए आप इसमें. Students में क्या किया है? इसमें पहले 2 numbers add किये थे. इसमें क्या किया है? First visit को तो same as लिखेंगे हम इसमें. क्या? जैसे 2 का 2 हो जाएगा. Then इन 2 numbers को हम add करके यहां लिखेंगे. So 3 के बाद 1 add करेंगे तो कितना हो जाएगा students? 4 हो जाएगा. So 2 प्लस 4 कितना होगा? 2 के बाद 4 count करो. 1, 2, 3, 4. 4 count किया तो कितना होगा? 3, 4, 5, 6. कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा. अब आप देखें. इसमें क्या किया है? सिर्फ order change हो है ना students? आनसर क्या है? दोनों का same ही है. आनसर दोनों का same ही है यहां पर भी 6 है और यहां पर भी 6 है. सिर्फ क्या क्या है? digits को change क्या है? digits, digits भी same ही है, सिफ order change किया है, so students, I hope आपको यह clear हो गया होगा, now students, हम इन numbers को add करेंगे, so first of all, 6 plus 1 plus 2 कितना होगा, 6 में 1 add करेंगे, तो कितना होगा students, 6 plus 1 कितना होता है, 7, 7 में 2 add करेंगे, 7 के पाद 2 add करेंगे, तो 7 के पाद, 8, 9, कितना हो जाएगा, 9 हो जाएगा, then 5 में 0 add करेंगे, 0 के तो कोई value ही होती, 5 का, 5 हो जाएगा, 5 plus 0 करेंगे, तो 5 होगा, 5 में फिर 1 add करेंगे, तो कितना हो जाएगा, 6 हो जाएगा, कितना हो जाएगा? 6 हो जाएगा then 3 plus 2 करेंगे तो इस तो कितना होगा? 3 में 2 आड करो 1, 2, आड करो 3 में 4, 5 कितना हो जाएगा? 5 यहां तक 5 वा, फिस 5 में 2 आड करेंगे तो कितना होगा? 5 में 2 आड करो 6, 7, कितना हो जाएगा? 7 then 7 में 1 आड करेंगे Okay friends, यह क्या है? 3 number addition in vertical form. कॉंसी form है यह? Vertical form. Okay student, now this is your homework, do in your notebook. Thank you student, stay home, stay safe.